हाय फ्रेंड्स, कैंसर के बारे में तो सब जानते ही हैं, पर क्या आप जानते हैं इस समय कैंसर के कितने पेशेंट्स हैं इंडिया में? National Institute of Cancer Prevention and Research के एक एस्टिमेशन के हिसाब से इस टाइम इंडिया में 22,50,000 लोग हैं जो कैंसर से पीड़ित हैं और हर साल 11,57,000 नए कैंसर के पेशेंट्स रजिस्टर हो रहे हैं और 2018 में 7,84,000 लोगों की कैंसर से जान चली गई। कैंसर के ट्रीटमेंट का कॉस्ट भी आपको मालूम ही होगा। On an average private hospitals में ये कॉस्ट 5 से 10 लाख रुपए होता है, पर इसकी दवाइयों का कॉस्ट 1 करोड़ रुपए तक पहुंच जाता है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं अपने आप को और अपनी फैमिली को कैंसर से फाइनेंशियली प्रोटेक्ट करना, तो इस video को एंड तक जरूर देखिएगा। फ्रेंड्स, आज की इस video में मैं आपको LIC की कैंसर कवर पॉलिसी के बारे में बताऊंगा, जिसका प्लान नंबर है 905। ये एक fixed benefit health insurance plan है। इसमें जो भी बेनिफिट्स होते हैं वो पॉलिसी होल्डर या नॉमिनी को मिलते हैं। जिस प्रकार मेडिक्लेम में जो भी हमें क्लेम मिलता है वो हॉस्पिटल्स के पास जाता है, पर इस पॉलिसी में ऐसा नहीं है। जो भी क्लेम अमाउंट या जो भी बेनिफिट्स होते हैं वो हमें खुद को, पॉलिसी होल्डर को ही मिलते हैं। इस प्लान में टैक्स रिबेट भी मिलती है अंडर सेक्शन 80D। तो चलिए शुरू करने से पहले मैं आप, आपको अपने बारे में बता देता हूं। मेरा नाम पुनीत नागपाल है। बाय प्रोफेशन मैं एक Certified financial planner हूं। फाइनेंस इंडस्ट्री में मुझे 15 साल का एक्सपीरियंस है। तो फ्रेंड्स, अगर आप चाहते हैं मेरे द्वारा लाइफ इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड्स की वीडियोस आपको मिलती रहें तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी प्रेस कर लें, ताकि जब भी मैं अपनी अगली video लाऊं तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, अब इस पॉलिसी के एलिजिबिलिटी कंडीशन से हम स्टार्ट करते हैं। कम से कम 20 साल की एज होनी चाहिए ये पॉलिसी लेने के लिए। मैक्सिमम 65 इयर्स तक के व्यक्ति ये पॉलिसी ले सकते हैं। कम से कम 10 साल की ये पॉलिसी ली जा सकती है और मैक्सिमम 30 इयर्स की ये पॉलिसी ली जा सकती है। कम से कम 50 साल तक की उम्र का कवर इस पॉलिसी में हम ले सकते हैं। मान लीजिए कोई 20 साल का व्यक्ति पॉलिसी ले रहा है तो उसे कम से कम 30 इयर्स यानी 30 साल की ये पॉलिसी मिलेगी।
और मैक्सिमम 75 एज तक इस पॉलिसी में कवर लिया जा सकता है। अगर कोई 65 इयर्स का व्यक्ति ये पॉलिसी ले रहा है तो उसे 10 साल की पॉलिसी दी जा सकती है। कम से कम 2400 रुपए प्रीमियम है इस पॉलिसी में। मिनिमम 10 लाख सम एश्योर्ड की ये पॉलिसी ली जा सकती है। मैक्सिमम 50 लाख सम इंश्योर्ड की ये पॉलिसी ली जा सकती है। अगर आपने पहले क्रिटिकल इलनेस कवर या कैंसर कवर की पॉलिसी ली हुई है तो उसे इंक्लूड करके मैक्सिमम 50 लाख की ये पॉलिसी आप ले सकते हैं। बेसिक सम एश्योर्ड जो इस पॉलिसी में आप ले सकते हैं वो 1 लाख के मल्टीपल में ले सकते हैं। मान लीजिए आप 10 लाख की पॉलिसी ले रहे हैं तो आप 11 या 12 लाख की भी ले सकते हैं। तो चलिए अब हम इस पॉलिसी के कुछ बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे। अगर भगवान ना करे पॉलिसी होल्डर के साथ कभी अर्ली स्टेज कैंसर डायग्नोस होता है तो उस केस में एक लमसम बेनिफिट उसे मिलता है जो कि 25% ऑफ एप्लीकेबल सम इंश्योर्ड होता है। मान लीजिए एप्लीकेबल सम इंश्योर्ड 10 Lakhs है तो उसका 25% यानी 2.5 Lakhs का क्लेम मिलेगा। सेकेंड बेनिफिट इसमें है प्रीमियम वेवर बेनिफिट का। अगर कभी अर्ली स्टेज कैंसर डायग्नोस होता है तो आने वाले 3 साल के प्रीमियम वेव हो जाते हैं यानी माफ हो जाते हैं। अर्ली स्टेज कैंसर का बेनिफिट एक ही बार पॉलिसी टर्म में लिया जा सकता है। अब बात करते हैं इस पॉलिसी के सेकेंड बेनिफिट की। अगर कभी पॉलिसी होल्डर के साथ मेजर स्टेज कैंसर डायग्नोस होता है तो उस केस में LIC एक लमसम बेनिफिट प्रोवाइड करती है जो कि 100% ऑफ एप्लीकेबल सम इंश्योर्ड होता है। मान लीजिए एप्लीकेबल सम इंश्योर्ड 10 Lakhs है तो 10 Lakhs का क्लेम मिल जाएगा। पर ध्यान देने वाली बात यह है कि अगर पहले अर्ली स्टेज का कैंसर क्लेम लिया जा चुका है जो कि 25% है तो उस केस में 75% ऑफ सम इंश्योर्ड मतलब 7.5 लाख का क्लेम ही मिलेगा। इसके साथ ही साथ प्रीमियम वेवर बेनिफिट भी इसमें मिल जाता है, यानी आने वाले सारे प्रीमियम LIC माफ कर देती है। उसके साथ साथ एक इनकम बेनिफिट भी मिलता है पॉलिसी होल्डर को जो कि 1% सम इंश्योर्ड का होता है अगले 10 साल के लिए। मान लीजिए 10 लाख का सम इंश्योर्ड है तो 10,000 रुपए महीना अगले 10 साल तक पॉलिसी होल्डर या उसके नॉमिनी को मिलता रहेगा। मान लीजिए इस दौरान पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है तो उसके नॉमिनी को ये इनकम बेनिफिट पूरे 10 साल तक जरूर मिलेगा। फ्रेंड्स, मैं आपको यहाँ पे ये भी बता दूं कि मेजर स्टेज कैंसर बेनिफिट भी एक ही बार पॉलिसी में लिया जा सकता है।
इस पॉलिसी में दो ऑप्शंस हैं। अब हम वो दो ऑप्शंस के बारे में डिस्कस करेंगे। पहला ऑप्शन है लेवल सम इंश्योर्ड। जो भी हमारा पॉलिसी टर्म है उसमें जो भी हमने सम इंश्योर्ड सेलेक्ट किया है, मान लीजिए 10 लाख रुपए का सम इंश्योर्ड सेलेक्ट किया है तो पूरे पॉलिसी टर्म में वो सम इंश्योर्ड सेम रहता है, यानी 10 Lakhs का ही रहता है।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम एक एग्जाम्पल से लेवल सम इंश्योर्ड के बारे में समझेंगे। मिस्टर नितिन, जिनकी एज है थर्टी इयर्स, अगर वो ये पॉलिसी लेते हैं, पॉलिसी टर्म वो चूज़ करते हैं थर्टी इयर्स का और सम इंश्योर्ड चूज़ करते हैं ट्वेंटी Lakhs का, तो उनका ईयरली प्रीमियम होगा three thousand nine hundred eighty eight including GST. तो जैसे कि हमने देखा लेवल सम इंश्योर्ड में पूरे पॉलिसी टर्म में सम इंश्योर्ड सेम रहता है, तो इस केस में ट्वेंटी Lakhs का ही सम सम इंश्योर्ड रहेगा। अब मान लीजिए इस दौरान अर्ली स्टेज कैंसर डायग्नोस हो जाता है मिस्टर नितिन जी के साथ, तो उस केस में 25% ऑफ 20 Lakhs यानी 5 Lakhs का क्लेम उन्हें मिल जाएगा और आने वाले तीन साल के प्रीमियम LIC माफ़ कर देगी। और अगर कभी मेजर स्टेज कैंसर डायग्नोस हो जाता है तो उस केस में LIC 75% of sum insured यानी 75% ऑफ 20 Lakhs जो कि 15 Lakhs हुआ, उसका क्लेम दे देगी। फ्रेंड्स, यहाँ पे 75% का क्लेम इसलिए मिल रहा है क्योंकि 25% का अर्ली स्टेज कैंसर में क्लेम पहले मिल चुका है। अगर मान लीजिए सीधा मेजर स्टेज कैंसर डायग्नोस होता तो उस केस में 100% यानी 20 Lakhs का क्लेम मिल जाता। इसके साथ ही साथ LIC income benefit यानी 1% of 20 lakhs which is equal to 20,000 भी पे करेगी फॉर द नेक्स्ट 120 मंथ्स। मान लीजिए इस दौरान मिस्टर नितिन की डेथ हो जाती है तो जो भी इनकम बेनिफिट होगा वो उनके नॉमिनी या लीगल हेयर्स को भी मिलेगा और इसके साथ ही साथ आने वाले फ्यूचर के सारे प्रीमियम्स वेव हो जाएंगे यानी माफ़ हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स, अब अब हम देखते हैं यहाँ पे हमें टोटल क्लेम कितना मिला। अर्ली स्टेज कैंसर में 5 Lakhs का, मेजर स्टेज कैंसर में 15 Lakhs का और 24 Lakhs का इनकम बेनिफिट, यानी टोटल क्लेम जो यहाँ पे मिला वो 44 Lakhs का। तो फ्रेंड्स, आप देख ही रहे होंगे सिर्फ तीन हज़ार नौ सौ अट्ठासी रुपये साल के प्रीमियम में 44 लाख तक का कैंसर क्लेम लिया जा सकता है। तो चलिए अब हम दूसरे ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं, इंक्रीजिंग सम इंश्योर्ड। जो भी पॉलिसी टर्म है, मान लीजिए 10 लाख रुपए का सम इंश्योर्ड हमने चूज किया है इंक्रीजिंग सम इंश्योर्ड में, तो एक साल के बाद ये सम इंश्योर्ड 10% इंक्रीज होके 11 Lakhs का हो जाएगा। अगले साल ये सम इंश्योर्ड 12 Lakhs का हो जाएगा। 13 Lakhs का सम इंश्योर्ड हो जाएगा तीन साल के बाद। देखिए हर साल ये 10-10% बढ़ता जाएगा पहले पाँच साल तक। चौथे साल में ये 14 Lakhs का सम इंश्योर्ड हो जाएगा और पांचवें साल में 15 Lakhs का सम इंश्योर्ड हो जाएगा। उसके बाद ये सम इंश्योर्ड कांस्टेंट 15 Lakhs का चलेगा till the end of the term. अब हम एक एग्जाम्पल से इंक्रीजिंग सम इंश्योर्ड को समझेंगे।
मिस रिया, जिनकी एज है थर्टी ईयर्स, अगर वो ये पॉलिसी लेती हैं थर्टी ईयर्स के लिए और टेन Lakhs का सम इंश्योर्ड वो चूज़ कर रही हैं under increasing sum insured option, तो उनका ईयरली प्रीमियम जो होगा वो five thousand one hundred forty five होगा इंक्लूडिंग जीएसटी। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं आपको ये बता दूं कि इस पॉलिसी में फीमेल्स का प्रीमियम ज़्यादा है एज कंपैरिजन टू मेल्स। तो एक साल के बाद ये सम इंश्योर्ड टेन परसेंट इंक्रीज होकर इलेवन Lakhs का हो जाएगा और दो साल के बाद सम इंश्योर्ड इंक्रीज होकर ट्वेल्व Lakhs का हो जाएगा, थर्टीन Lakhs का हो जाएगा तीन साल के बाद, फोर्टीन Lakhs का हो जाएगा चार साल के बाद, पाँच साल तक ये बढ़ता है दस दस परसेंट। लेकिन मान लीजिए चार साल के बाद अर्ली स्टेज कैंसर डायग्नोस हो जाता है तो आगे सम इंश्योर्ड इंक्रीज नहीं होगा, ये फोर्टीन Lakhs का ही चलेगा। अर्ली स्टेज कैंसर डायग्नोस होने में जो 25 परसेंट है सम इंश्योर्ड का, यानी 3.5 Lakhs का क्लेम मिल जाएगा और तीन साल के प्रीमियम LIC वेव कर देगी। और अगर पॉलिसी टर्म में कभी मेजर स्टेज कैंसर भी डायग्नोस हो जाता है तो 75 परसेंट ऑफ फोर्टीन Lakhs यानी 10.5 Lakhs का क्लेम भी मिल जाएगा। अगर directly major stage cancer diagnose हो जाता है तो पूरा 100 परसेंट यानी सम इंश्योर्ड का यानी 14 Lakhs का क्लेम मिलता है। इसके साथ ही साथ LIC इनकम बेनिफिट भी देती है जो कि 1 परसेंट ऑफ फोर्टीन Lakhs यानी 14,000 पर मंथ होता है फॉर द नेक्स्ट 120 मंथ्स। जैसा कि मैंने पहले आपको बता ही दिया है कि अगर पॉलिसी होल्डर की डेथ हो जाती है इस दौरान तो जो इनकम बेनिफिट है वो उसके नॉमिनी को मिल जाता है और आने वाले सारे प्रीमियम LIC माफ कर देती है। अब अब देखते हैं कि टोटल क्लेम कितना मिला इस केस में। टोटल क्लेम जो मिस रिया को मिलता है वो बना 30.8 Lakhs. प्रीमियम उनका ईयरली था 5145। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि मैंने LIC Jeevan Lakshya, Jeevan Anand, Pradhan Mantri Vaya Vandana Yojana पे भी वीडियोस बनाई हुई हैं। मैं उनका डिस्क उनका लिंक आई बटन में दे दूंगा, आप उनको भी जाके ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं एक्सक्लूजन्स की इस पॉलिसी में। अगर कोई प्री एग्जिस्टिंग कंडीशन है पॉलिसी होल्डर के साथ तो ये पॉलिसी उसे नहीं दी जा सकती। पॉलिसी स्टार्ट होने के या रिवाइव होने के 180 डेज के बाद ही क्लेम लिया जा सकता है। कैंसर डायग्नोस होने वाले दिन से लेकर सात दिन तक सर्वाइव करने पर ही पॉलिसी होल्डर का क्लेम एडमिट किया जाएगा। एड्स या एचआईवी की वजह से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अगर कैंसर होता है तो वो इंक्लूड नहीं होता है। ड्रग्स की वजह से कैंसर होता है तो वो भी इंक्लूड नहीं है। अल्कोहल की वजह से होता है तो भी इंक्लूड नहीं है। अगर पॉलिसी होल्डर ऑर्गन डोनेशन कर रहा है और उस वजह से कैंसर हो रहा है तो वो भी इंक्लूड नहीं है। न्यूक्लियर कंटामिनेशन भी एक्सक्लूड है। फ्रेंड्स, ये कुछ कॉमन एक्सक्लूजन्स हैं जो सभी हेल्थ इंश्योरेंस पॉलिसीज में होती हैं।
चलिए अब हम देखते हैं इस पॉलिसी में प्रीमियम मोड्स कौन-कौन से हैं। हम ईयरली और half yearly premium mode select कर सकते हैं। ग्रेस पीरियड की बात करें तो LIC 30 दिन का टाइम देती है, आप 30 दिन तक अपना प्रीमियम पे कर सकते हैं। हम ये पॉलिसी चाहे 10 लाख सम इंश्योर्ड की लें चाहे 50 लाख की लें, प्रीमियम उसी रेशियो के हिसाब से आता है, यानी हाई सम इंश्योर्ड रिबेट नहीं है। अगर पॉलिसी का प्रीमियम हम 30 दिन तक पे नहीं करते हैं तो पॉलिसी लैप्स हो जाती है और उसको रिवाइव करा सकते हैं आप अगले 2 साल तक। फ्रेंड्स, इस पॉलिसी में कोई पेड अप वैल्यू नहीं है, कोई सरेंडर वैल्यू नहीं है, इस पे लोन नहीं लिया जा सकता। अगर आपको ये पॉलिसी पसंद नहीं आती है लेने के बाद, अगर इसके टर्म्स एंड कंडीशंस आपको पसंद नहीं आते तो आप इसको 15 दिन के अंदर वापस दे सकते हैं LIC को। कुछ बेसिक स्टैम्प ड्यूटी वगैरह के चार्जेस ज़रूर लगते हैं, इसे फ्री लुक पीरियड भी बोलते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये क्लियर हुआ हो कि आप कैंसर से अपने आप को और अपनी फैमिली को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मुझे मोटिवेट करने के लिए इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप चाहते हैं मेरे द्वारा लाइफ इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड्स की वीडियोस आपको रेगुलरली मिलती रहें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का आइकन भी प्रेस कर लें ताकि उनकी नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। मैं जल्दी दोबारा लौटूंगा एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए good bye, thank you so much.